दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ कई सारे कमाल के अपडेट्स और बहुत सारे बॉडी बिल्डर्स, बहुत सारे मेंस फिजिक एथलीट्स के अपडेट्स आज आ चुके हैं, तो इनके ऊपर बात करते हैं। देखो, इनिशियली सबसे पहले हमें मालूम है एक सबसे झटका देने वाला अपडेट जो आया था वो था रैमी का। रैमी ने अभी ना ट्रेनिंग वीडियोस डालना शुरू कर दिया है, अपनी बॉडी दिखाना शुरू कर दिया है और लोगों को एक्चुअली में वो देना शुरू कर दिया है जिसके लिए वो सही में बदनाम थे, मतलब कि अपने बारे में कुछ ना बताने के लिए। अभी लेकिन बहुत कुछ दिखाने और बताने लग गए हैं। तो उन्होंने रिसेंट ये अपना फिजिक अपडेट डाला दोबारा से, जिसमें कि अगेन ये अपना मोस्ट मस्कुलर करते हुए नजर आ रहे हैं, जो उनका एक फेवरेट पोज है, जिसमें कि बहुत ज़्यादा शार्प और वेल बैलेंस्ड इनकी फिजिक लग रही है। जैसे कि मैं बताता हूँ, रैमी ऐसे ही लगते हैं कि फोर वीक्स आउट ओलंपिया से, अगर चार वीक्स बिल्कुल डाइट डाउन कर ले तो एकदम ओलंपिया रेडी हो जाए। लेकिन स्टिल इनकी बॉडी ना ऐसी लग रही है कि अब कुछ ना कुछ ये चेंज ज़रूर करके लाने वाले हैं इस बार, राउंडनेस वाइज कहूँगा मैं। तो रैमी अभी हमें हाल ही में दिखाई दिए बाइसेप्स मारते हुए, और बाइसेप्स इनके बहुत ज़्यादा बड़े एकदम वेस्कुलर लग रहे थे। तो कंडीशनिंग तो हमेशा इनकी स्पॉट ऑन रहती है, अभी साइज़ और राउंडनेस काफ़ी अच्छी लगने लग गई है। और जिस तरीके से, जिस इंटेंसिटी से अभी ये वर्कआउट कर रहे हैं ना, ऐसा लग रहा है यार तीसरे टाइटल के लिए इस बार ये ज़्यादा सीरियस है। बिकॉज पिछली बार ना ये हुआ था कि इन्होंने ना प्रेप ही बहुत थोड़ी करी थी, करीबन करीबन चार महीनों की प्रेप करके ये ओलंपिया में आ गए थे और टाइटल तो जीत गए, लेकिन बहुत सारे क्रिटिसिज्म लेकर के गए थे। तो टाइटल जीत गए थे, बस इतना हुआ था। लेकिन चार महीने की प्रेप, हमें भी पता है, सब लोगों को पता है कि ना वो बॉडी के ऊपर एक जो बेस्ट फिजिक वाली जो चीज़ थी ना 2020 में जो ये लाए थे, वो चीज़ 2021 में कहीं ना कहीं गुम हो गई थी। तो चार महीने प्रेप ना करके इस बार इनके कोच का ये था कि अब पूरे साल एक प्रॉपर तरीके से BIG RAMY प्रेप करेंगे और इस बार हमें दिखाई देंगे। और ऐसा लग रहा है क्योंकि अब ये काफ़ी टाइम से लगे हुए हैं BIG RAMY प्रेप करने में, तो धीरे धीरे करके बॉडी उतना ही ज़्यादा बेहतर रिस्पॉन्ड करेगी। एक वो फुलनेस हम देखना चाहते हैं, जो फाइबर्स जो आने चाहिए, और इनके कोच ने ये बातें बोली है। देखना होगा इनकी बैक, इनके एब्स कितने ज़्यादा इस बार निकल के आते हैं, क्योंकि अब इनके एब्स भी उतने ज़्यादा नहीं दिखते थे। बाकी BIG RAMY तीसरे टाइटल के लिए ना जितने सीरियस हैं, मुझे नहीं लगता कि वो माइंडसेट और वो सीरियसनेस किसी और एथलीट पे अभी है। देखो ब्रैंडन करी ज़रूर से यहाँ पर, ब्रैंडन में जेनेटिक फ्लॉ बहुत है। हार्डी शूपन का ये नहीं मालूम कि वो इंप्रूवमेंट कितने करेंगे, बिकॉज वो कंडीशनिंग लाने के लिए जाने जाते हैं। तो हार्डी के पास साइज़ का डेफिनेटली एक वो कभी भी एडवांटेज नहीं रहता है और उनके कोच पुश करना भी नहीं चाहते। हैनी रम्बॉट ने बोला था कि साइज़ नहीं, हम हमेशा कंडीशनिंग पे इनकी फोकस करेंगे, नहीं तो इनके प्रपोर्शंस ही बिगड़ जाएंगे। लेकिन BIG RAMY पे प्रपोर्शंस भी वो हैं जो जजेस को चाहिए, राउंडनेस भी वही है, साइज़ भी वही है जो जजेस को चाहिए। मेरे हिसाब से अगर ये पिछले साल की शेप भी लाते हैं ना तो भी इस बार टाइटल जीत जाएंगे, लेकिन चांसेस ये हैं पिछले साल से इस बार बेहतर आएंगे। रिसेंटली चैड ने ये बात बोली थी कि BIG RAMY को इस बार ज़्यादा क्रिस्प और ज़्यादा ड्राई लेकर के आना है स्टेज पे, ये उनका एम है। ऐसा रहा तो BIG RAMY सिर्फ टाइटल नहीं बल्कि बहुत सारे लोगों के दिल भी जीतेंगे। लेट्स होप BIG RAMY उस तरीके से एक चैंपियन निकल के आए।
दोस्तों, इसके बाद में अगला अपडेट जो मैं दूंगा वो है RYAN TERRY का। RYAN TERRY ने लास्ट OLYMPIA की शक्ल देखी थी 2020 में, उसके बाद से वो दिखे नहीं और वो उनकी वर्स्ट फिजिक थी, एब्स तक गायब थे उनके। पिछले साल इन्होंने कहीं कम्पीट नहीं किया, लेकिन आर्नोल्ड क्लासिक यूके खेला और इस बार के OLYMPIA के लिए क्वालिफाई हो गए। तो RYAN TERRY इस बार OLYMPIA में हमें दिखने वाले हैं। इन्होंने हाल ही में बताया कि इन्होंने किस तरीके से अपनी प्रेप शुरू करी। तो अभी जैसे कि 16 वीक्स लगभग लगभग पड़े हैं, साढ़े पंद्रह वीक्स पड़े हैं और ये हैं 217 एल बी एस पे। आमतौर पे RYAN TERRY 228 एल बी एस पे होते हैं प्रेप शुरू करते वक्त। तो इस बार ये इतने हल्के हैं, लेकिन उसके बावजूद ये कह रहे हैं कि ये बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, ज़्यादा प्रोडक्टिव, ज़्यादा एनर्जी के साथ में इस बार ये प्रेप अपनी कर रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम और वीक पॉइंट RYAN TERRY के साथ हमें मालूम है उनकी बैक आती है। तो इन्होंने अभी तक भी अपने अपडेट्स में अपनी बैक नहीं दिखाई, अपनी पूरी बॉडी ज़रूर दिखा रहे हैं जिसमें कि सॉफ्ट नज़र आ रहे हैं। वो ज़ाहिर है अभी इनिशियल फेज़ है प्रेप का, लेकिन आखिरी समय में पता लगेगा ये कैसे दिखने वाले हैं। आपको ना आ, इसी तरीके की इनकी फिजिक दिखेगी हर बार, कोई बहुत ज़्यादा आपको मेजर चेंजेस नहीं लगेंगे। तो RYAN TERRY के आर्म्स में वो जो सॉफ्टनेस है ना और उनकी बैक में जो एक डेप्थ की कमी है वो हर बार खटकती है। I think वहाँ पर अगर ये चेंजेस कुछ करेंगे या फिर कुछ इंप्रूवमेंट करेंगे तभी कुछ डेंजरस साबित हो सकते हैं, नहीं तो मेंस फिजिक लाइनअप भी ना अब नए नए एथलीट से भरता जा रहा है और वो नए नए एथलीट्स बहुत खतरनाक होते जा रहे हैं, बहुत थिक होते जा रहे हैं। तो RYAN TERRY से आप लोगों को कितनी उम्मीद है? देखो सबके फेवरेट है ये, ऐसे एथलीट है इनका कोई हेटर नहीं है, तो उम्मीदें लगाना गलत नहीं होगा इनसे, लेकिन टॉप फाइव में आ जाएँ टफ लगता है क्योंकि अब ना मेंस फिजिक बहुत बड़ी होती जा रही है और बैक अच्छे अच्छे एथलीट्स की सबकी बढ़िया ही होती जा रही है। तो देखना होगा ये कैसा परफॉर्म करते हैं। टारगेट वेट जो होगा ना, जो प्रेप के टाइम पे होगा, वो ये बोलते हैं कि 225 एल बी एस के आसपास होगा इस बार इनका, और जनरली ये इससे ज़्यादा पे ही रहते हैं। तो ये थोड़ा सा कम कॉन्फिडेंस दिलाता है कि ये कैसे कम वेट पे आकर के ज़्यादा बेहतर दिख सकते हैं। देखो एक कंडीशनिंग वाली चीज़ तो हम सभी समझते हैं, पर एक थिकनेस, एक मसल मैच्योरिटी जो होनी चाहिए ना, वो कम वेट पे तो नहीं बढ़ाई जा सकती। तो देखते हैं इनका प्लान क्या है। फिलहाल आप लोग बताओ आप इनके लिए एक्साइटेड हो। इसके बाद में अगले अपडेट की हम बात करते हैं, लेकिन उसके साथ में एक प्रोडक्ट की भी बात कर लेते हैं। अगर वर्कआउट करते वक्त अलर्टनेस की दिक्कत आपको होती है तो एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट अभी MuscleBlaze ने लॉन्च किया है, जो है WORKOUT COFFEE। ये कॉफ़ी ना सही में सबसे पहले मैं बोलूँगा टेस्ट वाइज सबसे बेस्ट कॉफ़ी मुझे आज तक की लगी। इसके अंदर इन्होंने ना बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स डाले हैं, जितने भी हर्बल इंग्रेडिएंट्स हो सकते हैं, जैसे कि एक ये है गिंको बिलोबा, ये एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है। इसके बाद में शंख पुष्प भी डाला हुआ है जो कि एक मेमोरी बूस्टर है। फिर इसमें अश्वगंधा डाला हुआ है इन्होंने, वो भी के एस एम सिक्सटी सिक्स वाला जो एक ट्रेडमार्क होता है रजिस्टर्ड। तो यहाँ पर अश्वगंधा आपके स्ट्रेस को कम करता है। तो जितनी भी चीज़ें इन्होंने इसमें डाली हैं सब आपके ब्रेन फंक्शन को और आपकी अलर्टनेस को बढ़ाते हैं। आप अगर 45 मिनट पहले ये कॉफ़ी बना के पीते हो तो बहुत एक तो अच्छी टेस्ट आपको मिलेगा, सेकेंडली अलर्टनेस आपको मिलेगी वर्कआउट करते वक्त। तो इसको बनाने का तरीका यूँ तो इन्होंने लिखा हुआ है, पर जिस तरीके से मैं बनाता हूँ वो बताता हूँ। तो मैं नॉर्मली थोड़े से पानी लिया और उसके अंदर कॉफ़ी डाल दी, उसको उबाल करके हल्का सा उसमें दूध डालता ज़रूर हूँ। उसके साथ में स्टीविया पाउडर मैं यूज़ करता हूँ ताकि मेरे को अच्छा एक मिठास मिल सके।
तो ये परफेक्ट एक कॉम्बिनेशन बन जाता है, लगभग ढाई मिनट में कॉफ़ी बन के तैयार हो जाती है। और जैसे मैं इसको लेता हूँ उसके लगभग 45 मिनट बाद जिम में इसके अंदर 30 सैशे ये लोग दे रहे हैं और इसका प्राइस है थ्री सेवेंटी एट रुपीज़ अगर आप मेरा डिस्काउंट अप्लाई करते हो। अब दोस्तों कॉफ़ी सही में ये थोड़ी स्ट्रॉन्ग है तो उस हिसाब से काम अच्छे से करती है। तो अगर आपको अपनी नॉर्मल कॉफ़ी से उतना अच्छा किक नहीं मिलता है, इस वाली को एक बार ट्राई करके देखो, टेस्ट और किक दोनों सही मिलेगा। वापस वीडियो पे चलते हैं, अगले अपडेट की बात करते हैं। वेस्ले विजर्स, वेस्ले ने अभी अभी बिल्कुल अनाउंस कर दिया कि ये आर्नोल्ड क्लासिक यूके में आने वाले हैं। तो आर्नोल्ड क्लासिक यूके ना इस बार होने वाला है खतरनाक शो, ये होने वाला है 25 से 26 तारीख के बीच में और ना मतलब बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स आते जा रहे हैं इसके अंदर। तो वेस्ले विजर्स ने ये चीज़ अनाउंस कर दी है और इनकी फिजिक बस इन्होंने अपर बॉडी दिखाई है जो कि हमेशा की तरह ही अच्छी लग रही है, लेकिन लोअर बॉडी में हमेशा ही मात खाते हैं। लेकिन उन्होंने इंप्रूवमेंट्स करे हैं, अभी नीचे की बॉडी में सही में कितने इंप्रूवमेंट इस साल करे हैं ये नहीं मालूम है, तो देखना होगा ये क्या करते हैं। लेकिन हाँ, ये एक बढ़िया प्रायोरिटी पे रह सकते हैं, क्लासिक फिजिक टाइटल को जीत सकते हैं, क्योंकि अगर लाइनअप बहुत ज़्यादा गहरा नहीं हुआ ना इस शो का, जो उम्मीद नहीं होगा, तो वेस्ले यहाँ टाइटल जीत करके ओलंपिया के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। बाकी ओलंपिया 2021 में इनके पिछले साल इलेवंथ प्लेसिंग थी, 2020 में इनकी इलेवंथ प्लेसिंग थी। इससे साफ समझ आता है कि जजेस को वेस्ले की फिजिक उतनी पसंद नहीं आती है, तो वो चीज़ का सॉल्यूशन इनको पता होगा, या अगर इन्होंने फीडबैक लिया है जजेस से कमियां कहाँ पे आ रही हैं, तो वो चीज़ ये तभी इम्प्रूव कर सकते हैं। तो वेस्ले ने इम्प्रूवमेंट भी करे हैं। देखो कंडीशनिंग पहले बहुत ख़राब लाते थे, मसल्स बहुत ही कम होती थी इनके लेग्स में, वो चीज़ें 2018 तक काफ़ी थी, लेकिन एक्चुअली जजेस को खुश करने के लिए क्या करना पड़ेगा वो चीज़ जजेस ही बता सकते हैं, गेम वही है। तो देखते हैं अपने लेग्स को ये क्या है और फुल और बड़ा ला सकते हैं, अपने फ्रेम को और फिल कर सकते हैं, क्योंकि I think इनके पास स्पेस है अभी, इनकी हाइट काफ़ी अच्छी है, उस हिसाब से ग्रो कर सकते हैं इसमें, तभी हार्डनेस भी निकल के आएंगी मसल्स में। देखते हैं आर्नोल्ड यूके में क्या इंप्रूवमेंट्स हमें इनके मिलेंगे। इसके बाद में आ, MARK HECTOR खेलने वाले हैं आर्नोल्ड यूके। MARK HECTOR एक बहुत छोटा नाम है, लेकिन विश्वास करो ये एक बहुत खतरनाक एथलीट है और इनकी फिजिक में जो हार्डनेस और ग्रेनीनेस है ना, बहुत मुश्किल से देखने को मिलती है एक नई मसल्स में, एक नए बॉडी बिल्डर में। इनके shoulders best shoulders in the world अभी के टाइम पे मुझे इतना अच्छे शोल्डर वाला कोई एथलीट नहीं दिखता, स्पेशली रियर डेल्ट इनका ना ज़्यादा है, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। रियर डेल्ट की मसल डोमिनेट करती है, आमतौर पे साइड डेल्ट या फ्रंट डेल्ट डोमिनेट करता है, रियर हमेशा छोटा होता है। मसल्स में हार्डनेस इनकी अच्छी है, लेकिन क्या था 2-3 साल पहले जब इन्होंने अपना एक प्रो शो में डेब्यू किया था, उस टाइम पे इनके लेग्स बहुत वीक थे। तब मैंने बात बोली भी थी कि लेग्स अगर अच्छे हो जाएँ तो ये एथलीट कुछ कर सकता है। अभी करीबन 2-3 सालों में उन्होंने अच्छे खासे इंप्रूवमेंट्स करे हैं अपने लेग्स में, स्टिल वीक हैं वो, लेकिन बहुत बेहतर होते जा रहे हैं, यहाँ पर बॉडी के साथ मैच करते जा रहे हैं। और वो एक जो साइज़, एक राउंडनेस होना चाहिए क्वाड्स में दिख रहा है मार्क के। MARK HECTOR का साइड चेस्ट पोज बहुत खतरनाक लगता है, और जैसे ये मोस्ट मस्कुलर हिट करते हैं, जैसे इसमें मोस्ट मस्कुलर ये कर रहे हैं, तो बहुत बढ़िया इनकी चेस्ट आती है। मतलब एक होता है मसल्स की शेप होना और एक होता है मसल्स की हार्डनेस होना। लाइक करी है, करी की मसल में हार्डनेस नहीं है, शेप बहुत बढ़िया है।
Mark HECTOR की मसल्स में शेप हार्डनेस ही दोनों चीज़ें खतरनाक है। अभी तक इनके कोच अब्दुल्ला हुआ करते थे, अब इन्होंने कोई नए कोच हायर करे हैं, कैलम करके इनका नाम है। तो मार्क ने एक्चुअली अपनी फ़ोटोज़ दिखाई जब इन्होंने इस कोच को ज्वाइन करा था, ये फ़ोटो लेफ्ट में ऐसे दिखते थे तब, और अब ऐसे राइट में जैसे दिख रहे हैं। तो इतना इन्होंने इंप्रूवमेंट करा है। और लेफ्ट में जब ये दिख रहे थे तो उस टाइम पे ज़्यादा इनका बॉडी वेट था, अब वज़न कम हो चुका है और हार्डनेस साइज सब कुछ ज़्यादा है। तो ये डेफिनेटली एक ऑफ सीजन ऑन सीजन का डायरेक्ट कंपैरिजन है। तो इन्होंने ये नहीं लेकिन बताया कि दोनों फोटोज़ कितने टाइम अपार्ट है। तो अब मेरे हिसाब से मैं इनको सही में फ्यूचर बोलूँगा और ये बिल्कुल शांति से अपना काम कर रहे हैं, लेकिन ये ना बहुत लोगों को हिलाने का दम रखते हैं। अब इनके सामने यहाँ पर खड़े होंगे सबसे बड़े ANDREW JACKED, जो कि बिल्कुल आते ही अपना प्रो शो जीत गए। और ANDREW JACKED मुझे लगता है बहुत ज़्यादा चांसेस है वो उसको भी जीतेंगे, आर्नोल्ड को भी। तो मैं सही में सही बता रहा हूँ, MARK HECTOR ANDREW JACKED की मैं बैटल देखना चाहता हूँ। और मेरे हिसाब से MARK HECTOR कंडीशनिंग में बेहतर आ सकते हैं एंड्रयू से, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि शो MARK HECTOR जीत सकते हैं। डेफिनेटली एंड्रयू बहुत ज़्यादा बेहतर है लेग्स के मामले में। हमने सबने देखा कि एंड्रयू के लेग्स और जो एक प्रपोर्शंस होने चाहिए ना, परफेक्ट आते हैं। पर मार्क कैसा पैकेज दिखाएंगे वो बिल्कुल ही एक अनप्रेडिक्टेबल सी चीज़ है। हैरानी की बात मैं आपको बताऊं, अब ये सारे एथलीट्स एकदम नए नए एथलीट्स हैं, इनकी एज इतनी सिमिलर और इतनी ज़्यादा है ना, जितने में पहले के बॉडी बिल्डर्स रिटायरमेंट ले लिया करते थे। ये नए एथलीट्स पैंतीस साल के हैं MARK HECTOR, सैंतीस साल के हैं ANDREW JACKED। ये लोग अभी प्रो रैंकिंग्स में आए हैं और ये लोग इतने ज़्यादा एज्ड एथलीट्स हैं। खैर, अब बॉडी बिल्डिंग इसी तरीके से अब चेंज होता जा रहा है, लेकिन हमें मतलब है इनकी फिजिक्स से, और मैं तो सही में इन दोनों का डायरेक्ट कंपैरिजन देखना चाहता हूँ। आप लोग इन दोनों के लिए एक्साइटेड हो कि नहीं मुझे बताना। जैसे मैंने बताया MARK HECTOR अनप्रेडिक्टेबल है, इनका साइड चेस्ट कुछ खास लगा नहीं होगा आपको, लेकिन स्टेज पे जब ये दिखते हैं ना, ऐसे दिखते हैं। चेस्ट में फुलनेस भी आएगी, फाइबर्स भी आते हैं, तो बहुत खतरनाक आ सकते हैं और पता नहीं क्या करेंगे। बाकी अगर कोई बीच में कोई और एथलीट पुराना सा आ गया तो वो फिर बीच में आ जाएगा और वो फिर इन दोनों का कंपैरिजन नहीं होने देगा। चलो खैर अच्छी बात यह है कि इस बार आर्नोल्ड क्लासिक का लाइनअप भरता जा रहा है अब एथलीट से, तो ये चीज़ इस शो को इस बार एक्साइटिंग बना रही है। पिछले साल कुछ खास नहीं था आर्नोल्ड क्लासिक और लाइटिंग तो बहुत ख़राब थी इसकी, और पिछले साल ही तो स्टार्ट हुआ है ये। इस बार देखते हैं लाइटिंग्स पे प्रमोटर्स कुछ खर्चा करते हैं या कैसे शो जाता है। बाकी और जैसे जैसे एथलीट्स ऐड होते जाएंगे हम लोग अपडेट बनाते रहेंगे। इसके बाद आंड्रे ड्यू, इन्होंने अपना कोई अपडेट नहीं डाला, लेकिन इनकी सीधी सीधी वीडियो निकल के आई है जिसमें कि ये बटरफ्लाई मार रहे हैं और ये इंक्लाइंड बटरफ्लाई है, अलग ही टाइप की थोड़ी मशीन है, लेकिन इनकी चेस्ट के जो फाइबर्स हैं ना वो ये बता रहे हैं कि कितना क्लोज हैं किसी और प्रो शो के, क्योंकि हमें मालूम है आंड्रे ने जो अभी रिसेंट अपना प्रो शो खेला था उसमें सेकेंड आए थे, लेकिन बहुत अच्छी कंडीशनिंग, बहुत अच्छी शेप दिखाने के बाद भी हार गए थे यहाँ पर डैनियल एवंस से। अभी आंड्रे को कोई ना कोई प्रो शो खेलना पड़ेगा ओलंपिया में क्वालिफाई करने के लिए, अच्छा खासा टाइम पड़ा हुआ है इनके पास में, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ इन्होंने पिक करा होगा। हो सकता है ये भी आर्नोल्ड यूके खेल लें, लेकिन अभी हमें कुछ नहीं मालूम। लेकिन ये कंफर्म है कि भाई खेलेंगे ज़रूर कोई ना कोई शो, क्योंकि ओलंपिया में इनको भी जाना होता है, हर साल जाते हैं, कुछ अच्छा परफॉर्म भले ही ना करें लेकिन जाते ज़रूर है। प्रो शो जीतना कोई बड़ी बात इनके लिए भी नहीं है। तो मेरे हिसाब से इनके चांसेस ना इसी के ज़्यादा करके बन रहे हैं, और अगर इसके नहीं बनेंगे तो इसके बाद एक और शो दोस्तों अलाइन हो रखा है, वो है डेटोना प्रो।
और ये वो शो है जिसमें कि आंड्रे फर्जूसन खेलने वाले हैं। तो आंड्रे ड्यू से हम फर्जूसन पे आ गए, लेकिन उनका भी बताना ज़रूरी है क्योंकि उनके अपडेट में ये हुआ है, उन्होंने भी अपना जो लास्ट शो खेला था वो भी हारे थे डैनियल एमन्स से। और फर्जूसन के साथ ये हुआ कि उनको हो गया कोरोना, तो वो फिर खेल नहीं पाए और अब लगातार वो प्रेप में है, लेकिन अब डायरेक्टली डेटोना प्रो में वो दिखाई देंगे। तो एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आंड्रे ड्यू आंड्रे फर्जूसन एक स्टेज पे हमें दिख जाए एक दूसरे के खिलाफ लड़ते हुए, और डेटोना प्रो होने वाला है एक अक्टूबर को। तो Arnold UK है 25-26 के आसपास, डेटोना प्रो है एक तारीख के आसपास। तो ये शोज़ ना बड़े एक साथ से आ रहे हैं, चांसेस है कि हमें ये मेंस फिजिक एथलीट्स ना इस तरीके से दिख जाए, आंड्रे ड्यू भी दिख जाए और फर्जूसन ने तो अपना अनाउंस कर ही रखा है। मैं तो सही में दोनों के लिए एक्साइटेड हूँ क्योंकि आंड्रे फर्जूसन की अगर हम बात करते हैं तो फर्जूसन आए थे एकदम फ्लैट, लेकिन आए थे बहुत शार्प और रिप्ड, और वो फ्लैटनेस ने उनको एक तरह से शो हरा दिया। आंड्रे ड्यू की अगर हम बात करें, ये एकदम बढ़िया आए थे लेकिन इनके एप्स अच्छे नहीं थे, उस चीज़ ने इनको शो में हरा दिया। तो दोनों की क्वालिफिकेशन चाहिए, चांसेस है कि दोनों हमें डेटोना में दिखे या फिर एक इनमें से हमें दिख जाए यूके के अंदर। तो एक्साइटमेंट बनी हुई है, सही बताऊं। बाकी एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट मुझे पता लगा, बहुत पहले का पता है, बता अब रहा हूँ। आंड्रे ड्यू ने इस बार ये बताया था कि उनके कोच ने एक्चुअली बताया, हैनी रमबॉट ने, कि उन्होंने इस बार की प्रेप बहुत चिल्ड होके करी है, मतलब एकदम ठंडे दिमाग से करी है। और आंड्रे ड्यू ये बताते हैं सोशल मीडिया पे आकर के, यूट्यूब पे अपने, कि मैं वीड लेता था तो उस वजह से मेरा दिमाग बहुत ज़्यादा शांत था। अब इस चीज़ की वजह से सही बताऊँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा कोई कंट्रोवर्सी हुई नहीं थी, लेकिन ये चीज़ आकर के बोलना ना मुझे थोड़ा सा वो लगा कि एक हिम्मत चाहिए ऐसी चीज़ बोलने के लिए। और वो साफ साफ पीते हुए दिखा रहे थे, मतलब वीड पी रहे थे, तो ये चीज़ थोड़ी सी अजीब ज़रूर लगी, लेकिन इस तरीके से बॉडी बिल्डर्स करते हैं। देखो ये होता है इस तरीके से और हमें पता नहीं लगता बहुत सारे बॉडी बिल्डर्स के बारे में, लेकिन आकर के डायरेक्टली ऐसे कैमरा पे बोलना एक अलग चीज़ हो जाती है। इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा, इनफैक्ट उनकी तो एक बेस्ट फिजिक उन्होंने दिखाई। मैं कोई एंकरेज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं बता रहा हूँ जस्ट आपको कि बॉडी बिल्डर्स करते हैं दिमाग को शांत करने के लिए प्रेप में जो उनका दिमाग लगा रहता है ना और कंपेयर चलता रहता है कि मैं अच्छा के सामने वाला एथलीट अच्छा। तो आंड्रे ड्यू ने ये बात बताई थी, उसी चक्कर में दिमाग को शांत करने के लिए और गहरी नींद लेने के लिए उन्होंने इन चीज़ों का इस्तेमाल किया था और अभी भी वो कर रहे हैं। और उनके कोच इस चीज़ से खुश हो रहे थे कि इस बार ये बहुत शांत है, इनका दिमाग बहुत अच्छा है, लेकिन आंड्रे ने आके खुद अपनी पोल खोल दी। तो उसको गलत या बोलना सही बोलना वो तो मैं कमेंट नहीं करूँगा, सबकी अपनी पर्सनल प्रेफरेंस है, क्योंकि आप बॉडी बिल्डिंग में आप पहले ही स्टेरॉइड्स ले रहे हो, कई तरह की ड्रग्स ले रहे हो, गलत तो आप वहीं पे हो जाते हो अपनी हेल्थ के साथ जब आप छेड़खानी करते हो। इसीलिए लेकिन मेरे को एक चीज़ आपको बतानी थी जो मुझे फ़नी लगी एक्चुअली में। बस दोस्तों यही सारे के सारे इसमें अपडेट्स थे और अब जैसे ही शोज़ होंगे मैं आपको अपडेट देता रहूँगा सारे के सारे आगे। बाकी मुझे आप सही में बताओ, आपको लगता है BIG RAMY इस बार अपना तीसरा टाइटल जीतेंगे? देखो जीतने का तो हमें पता है, लेकिन एक होता है वन साइडेड विनर, उस तरीके से मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, आपको लगता है कि इस बार जब ये जीतेंगे तो हमें भी सेटिस्फेक्शन एक मिलेगा? वो चीज़ आप मुझे बताओ, क्योंकि रैमी की प्रेप सही में लग रहा है कि ना कहीं और लेवल पर इस बार ये कर रहे हैं।
सीरियसनेस ज़्यादा है। बाकी दोस्तों WORKOUT COFFEE को चेक ज़रूर करना एक बार, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और कोड मेरा यूज़ कर लेना अगर आप परचेस करने वाले हो तो। बस अब मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।